आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ गोभी की ऐसी मज़ेदार recipe जो ज़्यादातर होटलों और रेस्टोरेंट में मिलती है। इस recipe को आज हम घर पे बनाएँगे बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही मज़ेदार। तो चलिए आज की मज़ेदार recipe शुरू करते हैं। तो इसके लिए हम गोभी ले लेंगे और गोभी के चंक्स को इस तरीके से छोटे-छोटे कट कर लेंगे। बहुत छोटा-छोटा हमें कट करना है, ज़्यादा बड़ा-बड़ा नहीं कट करेंगे हम। और इसे हम गर्म पानी और नमक में इस तरीके से डाल करके पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि कोई भी कीड़े वगैरह अगर हों तो वो नीचे सेपरेट हो जाएं और इसे हम धो करके अलग कर देंगे। तो पाँच मिनट इसीलिए इसे इसी तरीके से छोड़ देंगे। अब चलते हैं दूसरी तैयारी करने की ओर। तो इधर मैंने ले लिया है डेढ़ बड़ा चम्मच ले लेंगे हम यहाँ पे दही। तो दही ये हंकर्ड है तो हंकर्ड का ही इस्तेमाल करेंगे। अगर आप के पास दही नहीं है तो आप यहाँ नींबू का रस इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसी के साथ मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और आधा चम्मच के करीब, मतलब आधा टेबल स्पून मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है कुकिंग ऑयल। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। तेल में मिर्च का कलर बहुत बढ़िया आता है, इसलिए हम तेल में मिलाते हैं। तो अब इसके साथ हम यहाँ पे दो छोटा चम्मच डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट, भुना कुटा हुआ जीरा एक चम्मच, एक चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे काली मिर्चों का पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे और आधा नींबू यहाँ निचोड़ देंगे और एक चौथाई चम्मच यहाँ पे मैं ऐड करूँगी लाल मिर्च, तीखा अपने हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसी के साथ यहाँ पे ऐड करेंगे थोड़ा सा धनिया और करी पत्ता। करी पत्ता को बारीक बारीक काट के हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे। अब इन सब चीज़ों को हमें अच्छे से मिला लेना है। थोड़ा सा हाथ से प्रेस करते हुए मिलाएं ताकि जो करी पत्ता का फ्लेवर है वो मसाले में अच्छे से आ जाए। अब लेंगे गोभी को। देखिए गोभी को मैंने अच्छे से छान लिया है। अब इसे हम इसमें मिला देंगे। हमें इसे कोट कर लेना है बहुत अच्छे तरीके से। इसे हमें इस तरीके से पहले कोट कर लेना है। तो पहले मसालों की कोटिंग हम करेंगे और इसके बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे, ये ऑप्शनल मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा फूड कलर, इसे बढ़िया सा कलर देने के लिए। अगर आप नहीं ऐड करना चाहते हैं तो ये टोटली ऑप्शनल है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो इससे कलर बस थोड़ा सा अच्छा आता है। अब थोड़ा सा इसे बाइंडिंग देने के लिए यहाँ पे ऐड करेंगे हम एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लावर और उसी के साथ तीन बड़ा चम्मच ऐड करेंगे चावल का आटा। ये इसे बहुत ही क्रिस्पी और लंबे समय तक करारा और कुरकुरा रखेगा। तो इसे हम अच्छे से पहले मिला लेंगे। तो पहले पानी डाल के नहीं मिलाना है, पहले इसी तरीके से मिला लेंगे ताकि इसमें अच्छे से कोटिंग हो जाए। अब हल्की हल्की पानी के इस तरीके से छींटे देते हुए हमें इसे मिला लेना है। तो इस तरीके से मिल जाना चाहिए। देखिए गोभी के ऊपर बढ़िया से पूरी मसाले की कोटिंग हो चुकी है। अब आप इसे चाहे तो थोड़ी देर मैरिनेट करने के लिए रख सकते हैं, वरना आप चाहे तो तुरंत तुरंत इसे फ्राई भी कर सकते हैं। तो अब एकदम हाई फ्लेम पे मैंने तेल को गर्म कर लिया है। अब इस तरीके से एक एक गोभी उठा करके हम इसे इसमें इस तरीके से फ्राई कर लेंगे।
तो ये मंचूरियन बिल्कुल भी नहीं है, आप आगे वीडियो में देखते जाइए क्या इस recipe को नाम देते हैं। तो इस तरीके से हम गोल्डन फ्राई इसे कर लेंगे अच्छे से चारों तरफ से चलाते हुए। पहले ये आपस में थोड़े बहुत चिपक सकते हैं, लेकिन बाद में जब ये फ्राई होने लगते हैं तो अपने आप ये छूट जाते हैं। तो इस तरीके से हल्के हाथों से हमें इस तरीके से फ्राई कर लेना है। देखिए कितना बढ़िया कलर आया है, अभी से ये कितना मज़ेदार दिख रहा है। तो इसे अब हम निकाल लेंगे और बाकी के सारे गोभी को हम इसी तरीके से फ्राई करके निकाल लेंगे। तो देखिए गोभी मैंने अच्छे से निकाल लिया है। अब उसी कढ़ाई में एक चम्मच तेल को मैंने रहने दिया है, बाकी अलग कर लिया है। अब हम इसे बढ़िया सा तड़का देंगे। तो तड़का देने के लिए सबसे पहले हम बारीक कटा हुआ लहसुन ऐड करेंगे एक चम्मच, और ऐसे स्प्लिट में कटी हुई हरी मिर्ची, आप यहाँ पे लाल मिर्ची भी ऐड कर सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पे मैंने ढेर सारा करी पत्ता ऐड कर दिया है। करी पत्ता से इसका बहुत ही मज़ेदार फ्लेवर आता है। तो करी पत्ता को भी थोड़ा सा हम इसमें क्रैकल होने देंगे। तो इसमें फ्राई किए हुए गोभी को हम ऐड कर देंगे और इस तरीके से हाई फ्लेम पे हमें टॉस कर लेना है। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही डिलीशियस सा ये हमारा gobi 65 बन करके रेडी हो गया है। अब इसका 65 नाम क्यों दिया गया है ये तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो I hope आज की recipe आपको अच्छी लगी होगी। recipe अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब किए बगैर बिल्कुल ना जाएं। तो मिलते हैं एक और recipe के साथ इसी तरीके की। तब तक के लिए टेक केयर एंड।